C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा 2 की हिंदी की ध्वनि पुस्तक सारंगी।
पृष्ठ 109 इकाई पाँच, आकाश, पाठ 22 आनंदमयी कविता, शीर्षक चार दिशाएँ। उगता सूरज जिधर सामने, उधर खड़े हो मुँह करके तुम। ठीक सामने पूरब होता और पीठ पीछे है पश्चिम। बाईं ओर दिशा उत्तर की, दाईं ओर तुम्हारे दक्षिण। चार दिशाएँ होती हैं यों, पूरब पश्चिम उत्तर दक्षिण। साभार, यूपी बोर्ड एवं NCERT यूपी। इस पृष्ठ पर एक चित्र दिखाया गया है, जिसमें एक बालक की पीठ दिखाई दे रही है। उस बालक का मुख उगते हुए सूरज की ओर है और सूरज से ही चारों दिशाओं को समझाया गया है। जिस ओर बालक देख रहा है, वह पूर्व दिशा है। उसकी पीठ जिस तरफ़ है, वह पश्चिम दिशा है। उसका बायां हाथ जिस तरफ़ है, वह उत्तर दिशा है और दायां हाथ जिस तरफ़ है, वह दक्षिण दिशा है। पृष्ठ संख्या 110।
बातचीत के लिए एक, आप दिशा का अनुमान कैसे लगाते हैं? दो, यहाँ कुछ शब्द दिए गए हैं। इन शब्दों से अपनी-अपनी कहानी बनाइए और कक्षा में सुनाइए। शब्द हैं आकाश, ओले, बादल, जंगल, मिलकर, जानवर, शेर, हाथी, लोमड़ी, डर, सुबह, खुशी खुशी, नाचना, पहाड़। खेल खेल में एक गोले में बैठकर इस गतिविधि को कीजिए। एक, आपके दाईं ओर कौन-कौन से मित्र बैठे हैं? दो, आपके बाईं ओर कौन-कौन से मित्र बैठे हैं? तीन, बाईं ओर से आप किस नंबर पर हैं? चार, दाईं ओर से आप किस नंबर पर हैं? आइए कुछ बनाएँ। छोटे समूहों में चारों दिशाओं के नाम लिखे हुए कार्ड्स बनाइए और दीवारों पर सही जगह लगाइए। चारों दिशाओं के लिए कुछ चित्र भी बनाइए।
सारंगी। वाचन स्वर बाबला कोचर और ममता मलकानी। तकनीकी निर्देशन बटी लैंगलिंगडो। ध्वन्यांकन मयंक कुमार। निर्माण सहायक तनु गुप्ता। निर्देशन एवं निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.